हेलो दोस्तों, मैं हूं Renuka Dora, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी anda palak curry, बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है और ये ठंडे के सीज़न में आपको आराम से मिल जाएगी पालक। ठंडे की सीज़न जब तक रहेगी तब तक आपको पालक मिलेगी और पालक भी ठंडे के सीज़न में खाना बहुत ही अच्छी है और अंडा भी। तो चलिए फिर हम अंडा के साथ हम पालक आज आपके साथ शेयर करेंगे, बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनती है। ये ढाबे में भी मिलते हैं anda palak curry और रेस्टोरेंट में भी मिल सकते हैं, लेकिन मैं इसको घर पे बनाई हूँ, रेस्टोरेंट से भी अच्छा और ढाबे से भी बेहतर। तो कैसे मैं बनाई हूँ आप ज़रूर देखना है इस वीडियो को लास्ट तक कि क्या-क्या इसमें मैं डाली हूँ। तो चलिए दोस्तों फिर स्टार्ट करते हैं palak anda curry बनाना। तो सबसे पहले मैं अंडा को बॉईल करूँगी और यहाँ मैं चार अंडा की मैं करी बना रही हूँ। तो यहाँ चार अंडा मैं ले ली हूँ, पानी में इसे डाल दे रही हूँ, गैस को ऑन कर दी हूँ और इसमें चारों अंडा मैं इसमें डाल दूँगी। अब इस अंडे में मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी पानी में ताकि अंडे आपके फटे नहीं और आराम से अंडा पक जाए। तो इसमें थोड़ा सा नमक डालना ज़रूरी है, तो मैं इसमें थोड़ा नमक डालूँगी। तो देखिए चारों अंडा अब पानी गर्म होने वाले हैं और चारों अंडों को बॉईल करूँगी पाँच दस मिनट के लिए ताकि अंडा अच्छी तरह से बॉईल हो जाए। तो यहाँ पे मैं नमक डाल दी। अब इसको ढक के थोड़ा पका लेंगे ताकि ये अंडा आराम से पक जाए अच्छी तरह से। अब पालक के एक बंडल लेंगे। चार अंडे में मैं एक बन चार अंडे में एक बंडल पालक पड़ेगा और पालक को अच्छी तरह से हम साफ़ करके इसको धो लेंगे और धो के बारीक काट लेंगे। देखिए पालक को मैं बारीक काट ली हूँ और दो प्याज ली हूँ, दो प्याज को भी मैं यहाँ पे बारीक काट ली हूँ और यहाँ दो तेज़पत्ता है। और अंडे को मैं छिलका निकाल ली हूँ, ये अंडा बॉयल हो गया था और इसको बीच से चीरा फाड़ चीरा कर दी। और मसाला के लिए यहाँ पे अदरक लहसुन और यहाँ गरम मसाला है, लौंग इलायची गोल मिर्च, दो लौंग है, चार लौंग है, दो इलायची है और यहाँ पे एक प्याज ली हूँ, दो टमाटर और हरी मिर्ची। तो चलिए मैं इसको पीस लेते हैं मिक्सर जार में। तो सबसे पहले मैं टमाटर यहाँ पे दो काट ली हूँ टुकड़े में, बड़े टुकड़े में। आप चाहे तो एक टमाटर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अदरक लहसुन ले ली हूँ, एक ही चंद अदरक का है और यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ली हूँ, यहाँ पे हरी मिर्ची ली हूँ स्पाइसी के अनुसार, दो इलायची और चार लौंग, गोल मिर्च आठ दस दाने और यहाँ पे एक टुकड़ा दालचीनी का। सबको अच्छी तरह से पेस्ट बना लूँगी। अब मैं यहाँ पे सरसों तेल को यूज करूँगी। तो यहाँ सरसों तेल को गर्म होने के लिए रख देंगे। जब सरसों तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब यहाँ पे हम अंडा डाल देंगे। तो अंडा जब भी डालें तो बीच से चीरा मार दे ताकि अंडे आपके अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हो और अंडा फूटे नहीं, इसलिए हम यहाँ पे चीरा मार देंगे बीच से। तो देखिए अंडा को हल्के हाथों से हम चारों तरफ से मिलाते मिलाते इसको हम फ्राई कर लेंगे, भून लेंगे अंडा को। तो अंडा को देखिए हम चारों तरफ से इस तरह से मिलाते मिलाते इसको फ्राई कर रहे हैं ताकि एक एक कलर चारों में आ जाए और अंडा भी फटे नहीं, चिपके नहीं। तो दोस्तों अगर चैनल पर न्यू हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। अगर अगर न्यू है तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें। और अभी तक आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों जल्दी से लाइक सब्सक्राइब कर दे और शेयर भी कर दे। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो अच्छे अच्छे कमेंट ज़रूर देना और घर पे ज़रूर अब बनाना। तो देखिए अंडा फ्राई हो गया है, अब हम अंडा को निकाल लेंगे एक प्लेट में। अब इसी तेल में हम तेज़पत्ता डालेंगे और यहाँ पे प्याज डालूँगी और प्याज को अच्छी तरह से भी भून लूँगी, पूरा ब्राउन कलर होने तक इसको हम भूनेंगे। अगर इस कच्चा रहेगा प्याज तो अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो हम इसको जैसे बिरयानी बनाते हैं ना, प्याज को अच्छे तरह से लाल करते हैं, इसी तरह से प्याज को अच्छी तरह से भून लेंगे, लाल कर लेंगे। देखिए प्याज का कलर एकदम अच्छा मस्त हो गया है। अब यहाँ पे मैं जो पेस्ट बनाई थी इसमें डाल दूँगी। सारे पेस्ट इसमें डाल के अच्छी तरह से मैं भून लूँगी। अब यहाँ पे थोड़ा सूखा मसाला डालूँगी, जैसे यहाँ पे मैं हल्दी डाल दी स्वाद हाफ चम्मच, और यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार, जीरा एक चम्मच डाली हूँ और धनिया यहाँ पे दो चम्मच। अगर यहाँ आप मिर्चा, लाल मिर्चा पाउडर खाते हैं तो लाल मिर्चा यूज़ कीजिए। मैं यहाँ पे कश्मीरी मिर्च डाल रही हूँ क्योंकि कश्मीरी मिर्च से अच्छा कलर आता है और मैं यहाँ हरी मिर्ची यूज़ की थी। तो देखिए सबको अच्छी तरह से डाल के इसको भून लेना है। तो कसूरी मेथी थोड़ा सा लेके इसको क्रश करके डाल रही हूँ। अगर ऑप्शनल है दोस्तों, अगर आपके पास कसूरी मेथी है तो आप कसूरी मेथी डालिए, नहीं तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। तो देखिए इसको मैं लगातार इस तरह से मैं फ्राई करती रहूँगी, भूनते रहूँगी। तो भुनना बहुत ज़रूरी है मसाला, जब तक अच्छी तरह से नहीं भुना जाएगा तब तक ये मसाला टेस्टी नहीं बनेगा। तो इसको मैं भून रही हूँ। मसाला देखिए लगातार भून रही हूँ और ये भुना गया है। अब इसमें मैं पालक को जो बारीक काटी हुई थी इसको मैं डाल दूँगी इसमें।
और पालक डालते साथ इसमें पानी, इसमें एक पानी रहता है, पालक जितने भी साग हैं तो थोड़ा सा अपना एक पानी छोड़ता है ये। तो देखिए जैसे डाली हूँ इसको लगातार चलाते रहेंगे तो इसमें एक अपने से पालक से पानी निकलेगा। मैं यहाँ पे पानी बिल्कुल ऐड नहीं कर रही हूँ। जब ज़रूरत पड़ेगी तब इसमें हम ऐड करेंगे। अभी मैं इसको सिर्फ चला रही हूँ, भून रही हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये आज जैसे जैसे मैं फ्राई कर रही, भून रही हूँ, यहाँ पे पालक का जो पानी है इसको अच्छी तरह से हमें सोक कर लेना है इसको। यहाँ थोड़ा सा ढक्कन लगा के पाँच दस मिनट के लिए इसको हम पकने देंगे। पालक बहुत जल्दी पक जाता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे थोड़ा पानी इसका नज़दीक हो गया है। अब यहाँ पे अंडा डालूँगी। देखिए कितना टेस्टी और यम्मी देखने में लग रहा है, कितना अच्छा कलर आया है ना, मस्त देखने में लग रहा है। तो इसको अच्छी तरह से मैं इसको भून मिक्स कर लूँगी पालक के साथ में। अब यहाँ पे हमको थोड़ा सा ग्रेवी चाहिए रोटी या चावल के साथ खाने के लिए, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको मिला लेंगे, अच्छी भून लेंगे अच्छी तरह से। और यहाँ पे मैं ढक्कन लगा लूँगी और ढक्कन लगा के यहाँ पे पाँच दस मिनट के लिए इसको हम फिर से पकने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों देखिए अंडा और इसमें हम थोड़ा सा ढक के इसको हम पकाएंगे पाँच दस मिनट के लिए, ताकि अंडा और पालक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो देखिए दोस्तों, ये बन के रेडी है और इसमें हम लास्ट में थोड़ा बटर डालेंगे। तो लग रहा है ना इसका कलर देखने में मस्त, एकदम ढाबा और रेस्टोरेंट जैसा। तो आप घर पे इसे कम ठंडे के सीज़न में आप इसे बना सकते हैं दोस्तों, और सारे फैमिली मिलके इसका मज़ा उठा सकते हैं घर पे बैठे बैठे। तो दोस्तों आप इसको चावल के साथ या रोटी के साथ खाएं। दोस्तों अगर अच्छा लगा मेरा वीडियो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना इस वीडियो को, लाइक कमेंट ज़रूर करना। तो मैं इसको परोसती हूँ जैसे ढाबा में परोसते हैं ना लोग, तो चलिए मैं उसको परोस के आपको आज आपके साथ बताऊंगी कैसे परोसा जाता है। तो ढाबा में जिस तरह से प्लेट दिया जाता है, इसमें जितने मस-, पालक का मसाला है सारे इसमें हम डाल देंगे। और मसाला डालने के बाद में इसके ऊपर से मैं अंडा को रखूँगी और प्याज भी गोल गोल काट के इसमें डाल देंगे। तो देखिए दोस्तों कितना अच्छा सा ग्रेवी भी हुआ है इसका। और यहाँ पे मैं अंडा डालूँगी ऊपर से। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर देना। चैनल पे नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं एक अदर वीडियो के साथ में, फिर से एक अच्छी रेसिपी के साथ में आपके साथ शेयर करूंगी घर के खाने, घर का एक टेस्टी खाना लेकर। तो तब तक के लिए आगे दीजिए और मेरे।
वीडियो आप लास्ट तक ज़रूर देखिए।